Hello guys, this is infotechshesh YouTube channel. Guys इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे types of cable के बारे में। तो केबलिंग टाइप्स जो है ये सबसे मेन चीज़ ये है गाइस कि हमें देखना पड़ता है नेटवर्किंग करने के लिए या जो भी हम CCNA का प्रैक्टिकल्स करते हैं तो कौन सी केबल हमारे नेटवर्किंग एरिया को, इंफ्रास्ट्रक्चर को बेटर बना सकती है, कौन सी केबल का कहाँ पे यूज करें, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है। तो गाइज़ यहाँ पे मैं वही चीज़ आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप केबल को समझोगे और केबल कौन सी केबल का यूज़ कहाँ पे आप करते हो। तो गाइस वीडियो को देखने के बाद केबल से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं रह जाएगी। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं कि types of cable क्या है और कौन सी केबल का क्या क्वालिटी होता है। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले गाइस मैं अगर केबल टाइप्स की बात करूँ तो यहाँ पे जो पहला केबल टाइप्स है ये है बेसिकली थ्री टाइप्स की केबल होती हैं, तीन टाइप्स की केबल होती हैं। पहला जो है coaxial cable, fibre optic cable और TWISTED पेयर केबल, तीन तरीके का होता है। तो गाइज यहाँ पे COAXIAL केबल की अगर मैं बात करूँ, COAXIAL केबल जो होता है आर जी फिफ्टी एट की कैटेगरी में, आर जी एट की कैटेगरी में, आर जी फिफ्टी नाइन और आर जी सिक्स की कैटेगरी में आता है। तो ये अलग-अलग कैटेगरीज हैं जो अलग-अलग वे में आती हैं। तो COAXIAL केबल का अगर टाइप्स यहाँ पे मैं दिखाऊँ आपको तो ये है कि COAXIAL केबल आपका एक अलग तरीके का केबल है जिसमें सबसे पहले देखा जाए तो लेस क्रॉस टॉकिंग होता है, इंटरफेरेंस सपोर्ट नहीं करता, कनेक्टिविटी जो कम्युनिकेशन का प्रोसेस होता है ये वैन लेवल तक कर सकता है, मतलब कि बहुत बड़े लेवल तक का नेटवर्किंग कर सकते हो आप इसमें। और जो हमारे टॉल नेटवर्किंग वगैरह में जो केबलिंग स्टैंडर्ड केबल वगैरह यूज़ करी जाती है ये मैक्सिमम यही होती है लंबी डिस्टेंस को कवर करने के लिए। ये मैक्सिमम इसकी जो लेंथ होती है 500 मीटर टू 600 मीटर तक जा सकती है और ये सारी चीज़ें होता है। तो ये बेसिकली COAXIAL केबल के बारे में रहा। मेन केबल जो आती है अगली केबल वो है fibre optic cable. Present time की अगर मैं बात करूं गाइस तो जो केबल का स्टैंडर्ड है वो सॉरी fiber ऑप्टिक चैनल पे यूज हो रहा है मैक्सिमम। क्यों? क्योंकि जो फाइबर ऑप्टिक मीडिया है, फाइबर ऑप्टिक चैनल है, ये आपको लाइट फॉर्म में डेटा को ट्रांसफ़र करता है। मतलब कि एलईडी जो लाइट होता है, लाइट फॉर्म में डेटा को सेंड करता है, वो एलईडी फॉर्म होता है और इसमें कोई वायर नहीं होता है। जो भी वायर होता है ग्लास कोर प्लेट का बना होता है और वो बहुत तेज़ी से डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए बना होता है। जैसे कि आप देखते हो लाइट अगर आप कहीं पे भी जलाते हो तो बहुत तेज़ उसका डिस्टेंस कवर होता है, वो तुरंत सा चारों तरफ कवर हो जाता है, बहुत तेज़ी से वो स्प्रेड होता है। तो इसमें भी डेटा जो हम सेंड करते हैं बहुत तेज़ी से डेटा ट्रांसफ़र होता है और बहुत ही स्मूथ डेटा ट्रांसफ़र होता है। इसलिए फाइबर ऑप्टिक चैनल जो होता है हाई ट्रांसमिशन के लिए यूज होता है और फॉर वैन कम्युनिकेशन के लिए होता है।
जो भी ट्रांसफ़र होता है डेटा वो लाइट सोर्स में होता है और जो लाइट का सोर्स होता है वो एलईडी फॉर्म में होता है। मैक्सिमम बैंडविड्थ को सपोर्ट करता है, मतलब मतलब कि जितना ज़्यादा आप इसमें स्पीड से डेटा ट्रांसफ़र कर पाएँ ये एबल है डेटा को ट्रांसफ़र कर सकता है। सपोर्ट्स जो होता है ये कुछ मोड्स सपोर्ट करता है जो कि टेक्नोलॉजी से बिलोंग होता है। पहला जो मोड है वो है सिंगल मोड टेक्नोलॉजी और multi mode technology. Single mode technology में गाइस डेटा अगर एक कंप्यूटर से आप दूसरे कंप्यूटर पे फाइबर ऑप्टिक चैनल के थ्रू सेंड कर रहे हो तो सिंगल मोड टेक्नोलॉजी ये बोलता है कि डेटा एक समय पे एक बार एक तरफ से ट्रांसफ़र हो सकता है, उस समय दूसरा कोई कंप्यूटर डेटा ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। अगर ये ट्रांसमिशन कंप्लीट हो जाता है तब ये कंप्यूटर सक्षम होता है डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए। फिर आता है guys multi mode technology. Multi mode technology में गाइज ये है कि दोनों computer at a time data transfer कर सकते हैं, एक साथ डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब गाइज नेक्स्ट केबल की बात करता हूँ जो TWISTED पेयर केबल है। TWISTED पेयर केबल दो कैटेगरी में आता है, S T P and U T P। तो ये S T P U T P क्या है आपको मैं बताता हूँ कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पे गाइज जो S T P U T P की मैं बात करता हूँ तो वो ये केबल जो एस टी पी है या U T P, U T P stand for होता है unshielded twisted pair cable, U T P unshielded twisted pair cable. ये basically use for LAN networking, local area networking के लिए यूज किया जाता है। और ये बहुत सारी कैटेगरीज में आता है, category one, category two, category three, category four. But ये जो कैटेगरी वन से लेके फोर तक है, ये जो टाइप्स की केबल है कैटेगरीज की, ये अभी प्रेजेंट टाइम में नहीं आती हैं, मतलब कि यूज़ नहीं करी जाती हैं, क्योंकि जो लेटेस्ट केबल स्टैंडर्ड है जो कि कैटेगरी फाइव सिक्स और यहाँ पे गाइस seven, five E, six, six E, seven, seven E या ए, ए भी यहाँ पे आ सकता है आपका, तो कोई डिफरेंस नहीं है। जो कैटेगरी फाइव है ये one thou one hundred M B P S की स्पीड प्रोवाइड करता है और एट अ टाइम दोनों तरफ से आप डेटा को सेंड कर सकते हो। प्लस गाइस यहाँ पे मैं बात करूँ कैटेगरी सिक्स का, तो ये थाउजेंड एम बी पी एस से डेटा सेंड कर सकता है और category seven ten thousand M B P S से डेटा सेंड कर सकता है। इन तीनों का कुछ अपग्रेडेड डिज़ाइन किया गया है कैटेगरीज, जो कि कैटेगरी फाइव ई आपका वन थाउजेंड एम बी के साथ, कैटेगरी सिक्स आपका टेन जी बी पी एस के साथ और कैटेगरी सेवन आपका ten G B to forty G B P S के साथ डेटा को ट्रांसफ़र कर सकता है। और ये सपोर्ट्स जो करता है वो मल्टी मोड टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करता है और मैक्सिमम इसका जो डिस्टेंस होता है वो गाइज हंड्रेड मीटर का एरिया कवर करता है, यानी zero to ninety nine area आप इससे कवर कर सकते हो। तो ये रहा आपका यूटीपी के बारे में।
गाइज यहाँ पे मैं बात करूँ एसटीपी और यूटीपी के बारे में तो थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों में। अगर यूटीपी देखा जाए तो more interference, cross talk, bandwidth low, मतलब इसमें ज़्यादा डेटा को लॉस होने के चांसेस होते हैं, क्रॉस टॉकिंग हो सकता है, मतलब कि एक डेटा कहीं जा रहा है और उसको यहाँ पे जाना है तो जो भी अगल-बगल नेटवर्क हैं या जो भी ये डेटा लेकर जा रहा है अपने पाथ से, मे भी ये डेटा को ट्रांसफ़र कर दिया, क्रॉस टॉक हो जाए तो ये दूसरे नेटवर्क पे डेटा को रिसीव करा दे, ऐसा कुछ। मतलब जाना था इसको यहाँ पे, ये इस पाथ से ना जाके ये डेटा को क्रॉस टॉक कर दिया किसी भी इंटरफेरेंस की वजह से, या तो बगल का या उसके अगल बगल का कोई भी सिग्नल इसको इंटरफेयर किया जिसकी वजह से वो डेटा ट्रांसफ़र कर सकता है कर सकता है। बैंडविड्थ लो होती है। और एसटीपी की बात करें तो STP shielded twisted pair cable होता है। मान लिया कि जो कैटेगरी होती है, जैसे जो केबल होती है ना, मान लिया एक केबल है तो केबल में जितने भी वायर होते हैं, ये वायर अगर यूटीपी की बात करा जाए तो ये सिंपल प्लास्टिक के कवर में होता है, बट अगर एसटीपी की बात करा जाए तो प्लास्टिक कवर के नीचे भी एक कवर होता है जो कि कॉपर मेश का बना होता है और वो चारों तरफ से केबल को मतलब चारों तरफ से कवर किए रहता है और ऊपर से फिर प्लास्टिक कवर होता है। इसकी वजह से जो बाहर से सिग्नल आने वाले हैं वो इसको इंटरफेयर नहीं कर पाते और ये क्रॉस टॉकिंग, नो इंटरफेरेंस और सारी चीज़ों से थोड़ी सुरक्षा प्रोवाइड करता है, मतलब सिक्योर ट्रांसमिशन प्रोवाइड करता है और तेज़ी से डेटा को ट्रांसफ़र करता है। तो ये बेसिकली दोनों में डिफरेंस रहा गाइस। फिर मैं बात करूं तो यहाँ पे केबल्स का कुछ और एडवांस कैटेगरीज आ गया है, टाइप्स आ गया है, जैसे कि क्रॉस केबल। <clears throat> यहाँ पे देखिए दिया हुआ है क्रॉस केबल। क्रॉस केबल मतलब कि ऐसी केबल्स, मतलब केबल को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक क्रॉस और एक स्ट्रेट, बेसिकली यही दो। और एक नया मतलब जो एक तरह से ये भी मोड सपोर्ट करता है जो कि रोल ओवर केबल है। तो गाइस सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करूँ क्रॉस केबल की, तो cross cable connect similar device. अगर मान लिया सिमिलर डिवाइस, जैसे आपको एक कंप्यूटर से किसी दूसरे कंप्यूटर को कनेक्ट करना है तो आपको कौन सी केबल लेना पड़ेगा, क्रॉस केबल लेना पड़ेगा। गाइस जैसे कि लाइक पीसी टू पीसी, एक हब से दूसरे हब को, एक स्विच से दूसरे स्विच को, इस तरीके का कनेक्शन करना है तो आप क्रॉस केबल बनाओगे। क्रॉस केबल का कुछ कलर कोड होता है जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में सारी चीज़ें बता दूंगा क्या है कैसे है। और straight cable की अगर मैं बात करूं तो straight cable बेसिकली क्या होता है, सिमिलर डिवाइस को नहीं कनेक्ट करके बल्कि ये डिफरेंट डिसिमिलर डिसिमिलर डिवाइस को कनेक्ट करता है। जैसे पीसी टू हब, मतलब कि एक कंप्यूटर को आप अगर कनेक्ट करना चाहते हो स्विच के साथ, मान लिया ये स्विच है, स्विच, तो इस तरीके में आप जो कनेक्शन करोगे ये कौन सी केबल का यूज करोगे, straight cable. और straight cable को ही आप बोलते हो patch cable, P A T C H, patch cable बोलते हो। तो ये केबल है। अगला जो केबल का जो टाइप्स है वो बेसिकली रोल ओवर केबल है, और रोल ओवर केबल का यूज करते हैं हम लोग कनेक्ट करने के लिए राउटर को स्विच के साथ, और कौन से पोर्ट का यूज करके, कंसोल पोर्ट का यूज करके। तो ये बेसिकली गाइज ये रहा आपका केबल टाइप्स और उसके कुछ कैटेगरीज कैटेगरीज के बारे में। I hope video आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट्स होता है तो कमेंट करें कमेंट बॉक्स में, और मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। Thank you and good bye.
I've tried so many times to tell you this is as good as I can be. Why isn't it enough?